राजस्थान में जब से गहलोत सरकार के खिलाफ ईडी का कड़ा एक्शन देखने को मिला है, तब से लगातार कांग्रेस पार्टी हमलावर है भारतीय जनता पार्टी पर। दरअसल आपको बता दें कि बीते कुछ दिनों पहले ही CM ashok gehlot के करीबी नेता प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा के घर ईडी की टीम पहुंच गई छापेमारी के लिए और वहीं साथ ही साथ ईडी की तरफ से समन भेजा गया ashok gehlot के बेटे vaibhav gehlot को। और ऐसे में देखा जाए तो न सिर्फ ashok gehlot BJP पर बरसते हुए नजर आए हैं, जांच एजेंसियों के कामकाज पर सवाल उठाते हुए देखे गए हैं, बल्कि दूसरी ही तरफ देखा जाए तो यहां पर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष अब mallikarjun khadge ने भी अपनी बात रखी है। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं next9news. दरअसल आपको बता दें कि mallikarjun khadge का साफ तौर पर कहना रहा है कि ईडी सीबीआई की छापेमारी से अब वह बिल्कुल भी डरने वाले नहीं है। मालूम हो कि ashok gehlot ने जिस तरह से बयानबाजी दी है और ऐसे में देखा जाए तो सियासी सरगर्मियां काफी तेज हो चुकी हैं, क्योंकि यहां पर CM ashok gehlot अपने बेटे vaibhav gehlot के लिए और गोविंद सिंह डोटासरा के लिए लगातार बोलते हुए नजर आ रहे हैं। और ऐसे में अब mallikarjun khadge ने भी मोदी सरकार को चुनौती दे दी है। जी हां, mallikarjun khadge का साफ तौर पर कहना रहा है, जो vaibhav gehlot को समन भेजा गया है उसको लेकर उनका कहना रहा कि बीजेपी CM ashok gehlot का चुनाव खराब करना चाहती है। वह बीजेपी कांग्रेस नेताओं का मनोबल गिराना चाहते हैं और उन्हें डराना चाहती है। ऐसे में यहां पर mallikarjun khadge कहते हैं कि हम डरेंगे नहीं, डट कर ये चुनाव लड़ेंगे। इतना ही नहीं, mallikarjun khadge ने कहा कि हम 50 साल से राजनीति में हैं, आज तक कभी चुनाव के समय ईडी और IT की छापेमारी नहीं हुई। आज बीजेपी सीएम को डराने के लिए ऐसा कर रही है। एक दिन उन्हें भी भुगतना पड़ेगा कि इससे चंद लोग डर सकते हैं, लेकिन हमारे लोग डरने वाले बिल्कुल नहीं है। CM गहलोत, राजस्थान सरकार के मंत्री और कार्यकर्ता डटकर इसका मुकाबला करेंगे। तो mallikarjun khadge ने इस तरह से यहां पर अपनी बात रखी है। अब आने वाले दिनों में ये देखना होगा कि किस तरह से यहां पर गहलोत सरकार या फिर यूं कहा जाए कि कांग्रेस पार्टी चुनौती देने में सफल होगी। मालूम हो कि 25 नवंबर के दिन राजस्थान में मतदान होने जा रहे हैं। पहले ही चरण में ये चुनाव होंगे और 3 दिसंबर को नतीजे सामने आएंगे। देखना यहां पर यह दिलचस्प होगा कि क्या परंपरा के मुताबिक यहां पर बीजेपी बाजी मारती हुई नजर आएगी या फिर सचिन पायलट जो दावा कर रहे हैं कि देखिए इस बार यहां पर सत्ता में कांग्रेस ही आएगी और वह अपना ड्रीम पूरा करना चाहते हैं और उनका सपना यही है कि सत्ता में रिपीट करना है कांग्रेस पार्टी को। देखते हैं कि सीबीआई और ईडी की छापेमारी के बीच यहां पर कांग्रेस पार्टी किस तरह से बाजी मारती है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए next9news.